Welcome to commerce lectures, I am Neha. आज करेंगे हम class twelve Indian economic development और आज का हमारा टॉपिक है agricultural subsidies vice और virtue. यानी जो एग्रीकल्चरल के लिए सब्सिडीज़ देती है गवर्नमेंट, वो एक पॉजिटिव चीज़ है या नेगेटिव चीज़ है, गवर्नमेंट को उसका फ़ायदा मिलता है या नहीं पड़ता है मिलता है, वो सब पढ़ेंगे हम इस वीडियो में। तो सबसे पहले जानते हैं एग्रीकल्चरल सब्सिडी क्या होता है। Monetary benefit given by government to farmers to accelerate production activity. Monetary benefit यानी गवर्नमेंट जो है किसानों को या पैसे के रूप में या किसी भी चीज़ को सस्ता करके दे देती है। अब वो क्या चीज़ सस्ती देती है, जैसे कि चाहे इलेक्ट्रिसिटी सस्ती दे दी, चाहे बीज सस्ते दे दिए, या कोई आ, मशीन है जिसका यूज़ किया जाता है agriculture में उसको सस्ते में दे दिया, या फिर सस्ते में लोन प्रोवाइड करा दिया। ये सभी फैसिलिटीज़ गवर्नमेंट प्रोवाइड कराती है फार्मर्स को, ताकि वो लोग अपनी प्रोडक्शन एक्टिविटी कंटिन्यू कर सके और अपने प्रोडक्शन को बढ़ा सकें। ठीक है, उनकी हेल्प के लिए बेसिकली। तो देखो, सबसे पहले है agricultural subsidies अ vice, यानी एक ये नेगेटिव चीज़ माना गया है। लोग जो है इसको क्रिटिसाइज़ करते हैं, वो क्या कहते हैं, क्यों ये एक नेगेटिव चीज़ है, क्यों इस चीज़ को फॉलो नहीं करना चाहिए। Huge burden on government finance. लोग बोलते हैं कि अगर एग्रीकल्चरल सब्सिडी दी जाती है तो ये गवर्नमेंट के लिए एक बहुत बड़ा बर्डन हो जाता है गवर्नमेंट के पैसे के लिए। मतलब एक होता है ना, एक तरह से वेस्ट सा जाता है गवर्नमेंट का पैसा बहुत। कैसे? Subsidies are huge burden on government finance. यही कहा गया है कि जो सब्सिडीज़ है वो बहुत बड़ा बोझ है, बर्डन है गवर्नमेंट के पैसे का, बहुत मतलब वेस्ट है एक तरह से गवर्नमेंट के पैसे का खर्च करना, मतलब पैसा बर्बाद लगा लो, यूँ बोला जा रहा है यहाँ पे, क्योंकि इससे फिस्कल इम्बैलेंस हो जाता है। ठीक है, यानी हमें बहुत ज़्यादा पैसा अननेसेसरी खर्चना पड़ता है, जिसकी वजह से काफ़ी इन्फ्लेशन हो जाता है। अब इतना ज़्यादा पैसा हम एक्सपेंडिचर करेंगे तो क्या होगा, महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, ग्रोथ कम होगी, क्योंकि जो पैसा और हम डेवलपमेंट पे लगा सकते हैं वो पैसा हम agriculture में यहाँ वेस्ट कर देते हैं। Creates inability to finance imports, और अगर हमें कुछ इंपोर्ट करना है बाहर से तो उसके लिए भी हमारे पास पैसा कम पड़ जाता है। तो यही लोग बोलते हैं, क्रिटिसाइज़ करते हैं कि नहीं ये ठीक चीज़ नहीं है, हमें सब्सिडीज़ नहीं देनी चाहिए इतनी। नेक्स्ट है मिस एप्रोप्रिएटेड बेनिफिट्स, यानी जो बेनिफिट है वो ठीक से नहीं पहुंच पाते हैं किसानों तक, जो गरीब किसान हैं। Subsidies are benefiting the fertilizer industry more than farmers. यहाँ बोला जा रहा है जो agriculture को लेके गवर्नमेंट सब्सिडीज़ दे रही है वो ज़्यादा फ़ायदा किसको देती है, फर्टिलाइज़र industry को देती है। इतना फ़ायदा किसानों को, फार्मर्स को नहीं मिलता है जितना कि फ़ायदा इंडस्ट्रीज़ को मिल जाता है। Rich farmers are taking advantages of subsidies more than poor farmers. और ज़्यादा एडवांटेज यानी ज़्यादा फ़ायदा किसको मिलता है, रिच फार्मर्स को, यानी जो फार्मर्स बहुत ज़्यादा ऑलरेडी पैसे वाले हैं उनको सब्सिडीज़ का ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। पुअर यानी गरीब फार्मर्स को इतना ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलता है जितना उनको मिलना चाहिए था। कुछ उनके पास नॉलेज नहीं होती है कुछ उनके पास लैंड नहीं होती है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से वो बेनिफिट नहीं उठा पाते। So the target group is not being benefited. So जो हमारा टारगेट ग्रुप है, यानी बेसिकली जिन किसानों के लिए हमने ये सब्सिडी चालू करी है, उन्हीं को बेनिफिट मिल ही नहीं पाता है। नेक्स्ट है वेस्टफुल कंजप्शन, यानी बहुत अननेसेसरी कंजप्शन, अननेसेसरी यूज़ होने लगता है अगर गवर्नमेंट जो है सब्सिडीज़ देती है agriculture पे। Availability of supplies at low price leads to overuse of resources and wasteful consumption. देखो वही बात लिखी हुई है, अगर हम कोई भी चीज़ जो फार्मर्स हैं उनको सप्लाई कर देते हैं, जैसे कि गवर्नमेंट ने कोई इनपुट, रॉ मटेरियल, सीड्स या कुछ भी सस्ते में दे दिया, ठीक है, तो इससे क्या होगा, वो ओवर यूज़ करने लग जाएँगे, यानी जितना उनको ज़रूरत है उससे ज़्यादा यूज़ करने लग जाएँगे और वो उन रिसोर्सेज को वेस्ट करने लग जाएँगे। एग्जाम्पल देखते हैं, यहाँ लिखा है if electricity is provided free to farms then it can be misused for personal use. इसमें लिखा है कि अगर हम सपोज़ गवर्नमेंट जो है फ्री में इलेक्ट्रिसिटी देती है, बोलती है खेतों में हम फ्री में इलेक्ट्रिसिटी देंगे ताकि किसानों को बिजली के बिल से बचा सकें, तो वो मिसयूज़ करने लग जाएँगे, अपने पर्सनल यूज़ के लिए, अपने घर के यूज़ के लिए यूज़ करने लग जाएँगे, सोचेंगे फ्री की तो है ही। नेक्स्ट है agricultural subsidies अ virtue. अब कुछ लोग बोलते हैं ना ये पॉजिटिव चीज़ है और बहुत ही अच्छी चीज़ है। Agriculture is a risky business in India due to the risky climatic condition. अब agriculture है वो बहुत ज़्यादा रिस्की है, सबको पता है, क्योंकि इंडिया में जो क्लाइमेट है वो बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे रहता है। कभी बारिश आ जाती है तो कभी बारिश नहीं आती है, है ना, कंफर्म नहीं है कि भाई बारिश आएगी आएगी इस टाइम, इस महीने, इस हफ्ते आएगी नहीं आएगी, नहीं पता। कभी एक्स बहुत ज़्यादा एक्सेस में आ जाती है, बहुत ज़्यादा बारिश आ जाती है, कभी बहुत कम बारिश आ जाती है, है ना। तो इसके लिए जो है agriculture बहुत रिस्की हो जाता है, क्योंकि फसलों को नुकसान पहुंचने का डर है। अगर बारिश नहीं आएगी तो सूखा पड़ जाएगा, ज़्यादा बारिश आ जाएगी तो भी फसल ख़राब हो जाएगी। तो सब्सिडीज़ की ज़रूरत है, लोग ऐसा बोलते हैं कुछ। Large number of farmers are poor and can not afford to purchase required input, so there is need of subsidies. अब इंडिया में बहुत सारे ऐसे किसान हैं जो बहुत ज़्यादा गरीब हैं और वो अफोर्ड ही नहीं कर सकते कि यार इतने महंगे महंगे सीड्स या इतनी महंगी खादें वगैरह या ट्रैक्टर्स वगैरह ये सब चीज़ें अफोर्ड ही नहीं कर सकते, वो उनके पास इतना पैसा ही नहीं है। तो सब्सिडीज़ देनी यार बहुत ज़रूरी है ताकि उनको बेनिफिट मिल जाए। नेक्स्ट है if subsidies are eliminated then the equality between rich and poor farmers will increase because rich can get the benefit of new technology but poor farmers can not. अगर सब्सिडीज़ एलिमिनेट कर दी जाती है, एलिमिनेट यानी बिल्कुल हटा दी जाती है, नहीं दी जाती है किसानों को, तो गरीब किसानों में और अमीर किसानों में इनइक्वालिटी बढ़ जाएगी। यानी बहुत अमीर जो होता है ना, बोलते हैं ना वो और अमीर होता जा रहा है और गरीब है वो गरीब होता जा रहा है, तो ये चीज़ बढ़ जाएगी।
क्यों बढ़ेगी ये, क्यों चीज़ हो रही है? क्योंकि जो रिच फार्मर्स है उनको तो नई टेक्नोलॉजी का बेनिफिट मिल जाएगा, जिनके पास पैसा है वो अच्छी खाद, अच्छी मशीन्स, अच्छे तरीके से इरिगेशन फैसिलिटी सब कुछ सब कुछ अफोर्ड कर सकते हैं यार। लेकिन जो पुअर फार्मर्स है वो तो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं बेचारे, वो क्या करें, वो तो पहले ही गरीब हैं और उनकी खेती अच्छी नहीं हुई, फसल अच्छी नहीं हुई तो वो और गरीब हो जाएंगे, तो ये चीज़ बढ़ती जाएगी। तो इस चीज़ को हटाने के लिए गवर्नमेंट जो है सब्सिडीज़ प्रोवाइड कराती है। इसलिए वीडियो ख़त्म।